Hello everyone, welcome back on my YouTube channel, and today we will discuss about the a Indian origin conservation organization that's known as Bombay Natural History Society. Short form में बोलें तो इसे BNHS, ठीक है। इसके बारे में कुछ सिलेक्टेड क्वेश्चंस हैं, तीन या चार क्वेश्चन जिन पे हमें थोड़ा सा <clears throat> ध्यान बनाए रखना है जिससे एग्जाम में क्वेश्चन ठीक हो जाए। तो देखिए, Bombay Natural History Society Indian अगर, अ, परिप्रेक्ष्य में बात करें तो सबसे ओल्डेस्ट ORGANIZATION है जो BIODIVERSITY CONSERVATION and to conservation of the natural heritage of India उसके फील्ड में काम करता है। और ये एक ट्रस्ट है, जैसे कि हमने डब्ल्यू टी आई के बारे में बात करा था कि वो एक ट्रस्ट है, सेम उसी तरीके से ये एक ट्रस्ट है और बहुत ही पुराना है। मतलब ये आप इसके देखिए, इसकी ओरिजिन जो है वो 15 सितंबर 1983, मतलब 1857 का जो हमारा इन-, फर्स्ट इंडियन जो हुआ था फ्रीडम फाइटिंग का स्ट्रगल, उससे भी उसके बाद का है, ठीक है। तो काफ़ी पुराना है। वैसे जो ऐसा कोई CONSERVATION ORGANIZATION है नहीं जो इतना पुराना हो। जैसे डब्ल्यू टी आई हमने देखा था तो कितना न्यू था वो, इसी तरीके से BNHS जो है काफ़ी ओल्ड ORGANIZATION है। और इसका जो हेड क्वार्टर्स है उसके बारे में बात करेंगे। इसने कोई न्यू इनिशिएटिव लिया है, जैसे इसने अपना एक न्यू सेंटर खोला है उड़ीसा में, उसके बारे में बात करेंगे। दो जर्नल इस सोसाइटी से निकलते हैं, ठीक है, उनके बारे में बात करेंगे। कुछ बुक्स हैं जो यहाँ से रिलीज हुई हैं जो बहुत ज़्यादा अपना एक प्रोमिनेंट प्लेस रखती हैं इन फील्ड ऑफ, जिस फील्ड में वो लिखी गई हैं। दूसरा, आज के टाइम के कुछ ऐसे रिनोवेड इकोलॉजिस्ट जो इस सोसाइटी से जुड़े हुए हैं और ओल्ड में कौन से थे, जैसे प्रोफेसर Salim Ali जो कि Birdman of India हैं, आर्थनोलॉजिस्ट हुए, वो भी इसी सोसाइटी से जुड़े हुए थे और इसके डायरेक्टर रहे। तो इस तरीके से बहुत ही सिंपल सा डिस्क्रिप्शन है। तो देखते हैं BNHS के बारे में। Bombay Natural History Society 134 years of natural conservation, देखिए इतना इंपॉर्टेंट है। ये क्या है, एक pan India wild life research ORGANIZATION, ठीक है। वाइल्ड लाइफ मतलब दोनों चीज़ इसमें आ गई हैं कि आपका प्लांट और एनिमल्स, ठीक है। Wild life research ORGANIZATION pan India मतलब थ्रू आउट इंडिया, इंडिया से बाहर भी इसका थोड़ा सा इन्फ्लुएंस रहता है। जो हमारे नेबरिंग कंट्री है, मतलब साउथ ईस्ट एशिया जैसे <clears throat> बर्मा, भूटान वगैरह, वहाँ पे भी थोड़ा सा काम करता है। It has been promoting the cause of nature conservation, nature conservation इसका मेन मोटो है। सिंस 1983 से काम करता आ रहा है। जो हमारा department of science and technology है उसने इस ORGANIZATION को इस तरीके से डिजाइन किया है कि इसे scientific and industrial research ORGANIZATION का टैग मिला हुआ है, ठीक है। It has been promoting the cause of nature India, natural India for the past 134 years, मतलब इंडिया का नेचुरल जो लुक है वो कैसे करके मेंटेन रहे, इसके लिए काम करता है ये।
अच्छा, इसके बारे में जो इंपॉर्टेंट बात है, न्यू अपडेट जहाँ से क्वेश्चन आने का चांसेस बनता है कि इसने अपना एक अभी रीजनल सेंटर ओपन किया है। इसका जो मेन सेंटर है वो मुंबई में है, अभी पूरी बात इस पर करेंगे। जो इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इसने एक न्यू सेंटर खोला है, फर्स्ट रीजनल सेंटर, जिसका नाम क्या रखा है, एवीफोना ऑब्जर्वेटरी। एवीफोना मतलब क्या होता है, देखिए एवी का मतलब होता है बर्ड्स, जो पक्षी हमारे होते हैं उनकी जो जूलॉजिकल टर्म होता है एवीज ग्रुप, वर्टिब्रेट का ग्रुप होता है एवीज, और फोना का मतलब एनिमल से होता है, ठीक है। ऑब्जर्वेटरी मतलब वहाँ पे इन पे रिसर्च का काम होगा। पहला सेंटर है इसका जो फर्स्ट रीजनल सेंटर है। इन कहाँ खोला, देखिए campus of wetland research and training centre, ये अपने आप में एक इंस्टीट्यूट है जो कि चिल्का लेक कहाँ पे लोकेटेड है, आइडिया हो गया होगा उड़ीसा में। तो इसके कैंपस में इन्होंने अपना पहला रीजनल सेंटर ओपन किया है। एक न्यू अपडेट ये है। दूसरा जैसे कि इसका एम आपने समझ गए होंगे क्या है, to support the many research effort को कैसे करके बाय ग्रांट, मतलब ये फंडिंग भी देता है रिसर्च प्रोजेक्ट को और अपना जो पूरे इंडिया में इस टॉपिक पे जो रिसर्च हो रही है उन्हें पब्लिश भी करता है। अब पब्लिश कहाँ करेगा, इसके अपने दो जर्नल्स हैं, ठीक है, जिनका नाम आपको बता रहा हूँ नीचे। इन जर्नल्स के बारे में पहले हम बात करते हैं, जो पॉइंट आ रहे हैं इसके दो जर्नल्स हैं। पहला जर्नल इन्होंने खोला था journal of Bombay natural history society, जैसा कि नाम है सोसाइटी का उसी तरीके से। और दूसरा जर्नल इन्होंने खोला है हॉर्नबिल। हॉर्नबिल देखिए कहाँ से टर्म आया है, हॉर्नबिल टर्म जो है इसका जो अपना एम्बलेम है, जो लोगो है सोसाइटी का, उस पर एक बर्ड मतलब एक पक्षी की जो फोटो है वो हॉर्नबिल कहलाता है, ठीक है। ये देखिए, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पीएमटी के एग्जामिनेशन में और दूसरे एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन सा बर्ड है, ये है आपका हॉर्नबिल। इसके बारे में बात करते हैं तो हॉर्नबिल का जो दूसरे नाम है, देखिए सबसे पहले तो इसे हॉर्नबिल कहते हैं, उसके बाद इसका नाम है ग्रेट हॉर्नबिल या ब्लैक कैस्क्यूड हॉर्नबिल या कॉनकेव कैस्क्यूड हॉर्नबिल या ग्रेट पाइड हॉर्नबिल, इतने सारे इसके नाम हैं। दूसरा इसे इन अमंग दी बर्ड्स जो हमारे पक्षी हैं इंडिया के, उनके बीच में इसे किंग ऑफ फॉरेस्ट कहा जाता है। जैसे हर एक उसका अपना स्पाइसेस का जैसे होते हैं मसाले जो होते हैं उनमें एक किंग और क्यून होते हैं, इसी तरीके जो हमारे पैथोजेंस हैं उसमें मेलेडेगान इनकॉग्नेटा जो एक पैथोजन होता है उसे किंग ऑफ पेस्ट कहा जाता है। इसी तरीके से अमंग दी बर्ड्स के बीच में इस पक्ष को मतलब हॉर्नबिल को किंग ऑफ दी फॉरेस्ट कहा जाता है, ठीक है। अच्छा, अभी सबसे इंपॉर्टेंट यहीं पे आता है कि ये पाया कहाँ जाता है, तो it found in the tropical and sub tropical region, कहाँ के, इंडियन सब कॉन्टिनेंट जिसमें हमारे Himalaya and forest of the Western Ghat पूरा, ठीक है, और South East Asia and Africa के जंगल में जो tropical and sub tropical region है वहाँ पे ये पक्षी पाया जाता है। ये हमारा इसका बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी का लोगों पे जो पक्षी है उसके बारे में बात कर रहा हूँ। बाय नेचर सबसे इंपॉर्टेंट है कि ये क्या है, फ्रूगिवोरस है, ये फ्रूट्स खाता है, ठीक है, एंड लॉन्ग लिव्ड, बहुत लंबी इसकी उम्र होती है, नियर अबाउट फिफ्टी ईयर्स तक ये जीता है। नॉर्मली पक्षियों में इतनी लंबी उम्र होती नहीं है। अब due to colour and impressive size, बहुत साइज अच्छा और कलर की वजह से, क्योंकि बहुत अच्छा खूबसूरत है ये पक्षी, इसकी वजह से इट इज़ इंपॉर्टेंट प्लेस रखता है ट्राइबल कल्चर एंड रिचुअल्स में, ठीक है।
अब इंपॉर्टेंट बात इसके बारे में जो क्वेश्चन भी आ सकता है कि ये जो पक्षी है इसके जो लोगों पे हमने इसे क्यों दिया, इसके भी कोई बहुत बड़ा रीजन होगा। तो इंडिया की जो आई यू सी एन लिस्ट है जो ग्लोबल, उसमें ये पक्षी जो है अंडर द कैटेगरी ऑफ, हमने बहुत सारी कैटेगरी में पूरा वीडियो बनाया तो उसमें वल्नरेबल कैटेगरी में आता है। वल्नरेबल का मतलब होता है ओपन टू अटैक, मतलब ये पक्षी कहीं ना कहीं अंडर थ्रेट में है, ठीक है। पब्लिकेशन की हम बात करते हैं सोसाइटी की, तो सोसाइटी के दो जर्नल्स निकलते हैं, एक का नाम है journal of Bombay natural history society, society के नाम से, और दूसरा है हॉर्नबिल, जो लोगो है जिस पर जो बर्ड बना उसके नाम से खोला है। तो पहला जर्नल था इनका बॉम्बे नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी, जो उन्होंने अपने ओरिजिन के तीन साल के बाद 83 में इसकी ओरिजिन हुई है, और इन्होंने अपने तीन साल के बाद 15 सितंबर 1883 तो इसका इस्टेब्लिशमेंट है सोसाइटी का, उसके उन्होंने तीन साल के 86 में इस जर्नल का शुरुआत किया था, जो आज भी चल रहा है। It provide the information regarding the fauna, मतलब प्लांट और animal of India and about the activities of society. उन सोसाइटी हमारी जो है, जो जो सोसाइटी है BNH, इस उन पक्षी के बारे में और प्लांट के बारे में क्या काम कर रही है उन्हें बचाने के लिए थ्रेट से, ठीक है। हॉर्नबिल एक ऐसा जर्नल है जिसके क्वार्टरली, मतलब क्वार्टरली का मतलब होता है एक साल में फोर इशू, फोर टाइम उसकी बुक निकलती है, पब्लिश होती है, ठीक है। अब इस सोसाइटी से जुड़ी हुई कुछ मतलब बुक्स हैं, तो उन बुक्स में सबसे इंपॉर्टेंट नाम आता है डॉक्टर Salim Ali, जो कि Birdman of India कहलाते हैं और पक्षी वैज्ञानिक थे बहुत बड़े। इनकी बुक है the book of Indian birds. इसके बाद इस सोसाइटी को बनाने में आठ लोग इन्वॉल्व थे, जिसमें से केवल दो इंडियन थे, ठीक है। इसका मतलब है ये बहुत इंपॉर्टेंट सोसाइटी है बिफोर इंडिपेंडेंस। और इसमें जो बुक लिखी है, देखिए बुक ऑफ इंडियन एनिमल्स जो एस एच प्रैटर ने लिखी है, और इसके बाद the book of Indian reptiles जो जे सी डैनियल ने लिखी है। इन तीनों के नाम पे आज इस सोसाइटी ने कुछ अवार्ड भी डिक्लेयर किए हैं। उन अवार्ड के बारे में भी क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत रहते हैं, और इन अवार्ड से जुड़े हुए कि किन किन लोगों को मिलता है ये भी अपने आप में क्वेश्चन रहते हैं। देखिए सोसाइटी के अवार्ड हैं, फोर अवार्ड की हम बात करेंगे, दो Salim Ali के नाम पे और दो अवार्ड जो है जे सी डैनियल के नाम पे, जो इस सोसाइटी के बहुत ही प्रोमिनेंट पर्सन रहे थे पास्ट में। तो ये Salim Ali community award for nature conservation ये सोसाइटी देती है, ठीक है। बी एन एच सोसाइटी ने इस अवार्ड को दिया है सम्मान में Salim Ali, क्योंकि इसके डायरेक्टर थे और इंडिया के बहुत बड़े आर्थ्रोलॉजिस्ट हुए हैं Salim Ali, ठीक है। इस बार 2019 का जो अवार्ड मिला है ये वेटेरियन इकोलॉजिस्ट हैं प्रोफेसर माधव गाडगिल, अपना बहुत बड़ा नाम है ये, और इन्हें इस अवार्ड 2019 के लिए सिलेक्ट किया गया है। प्रोफेसर गाडगिल के बारे में थोड़ा जानें, इनसे दो क्वेश्चन देखिए निकल सकते हैं। Professor Gadgil founder of the centre of ecological sciences जो अपना आई एस सी में है उसके डायरेक्टर्स हैं, एंड इन्होंने एक बहुत बड़ा कमीशन जो बैठा था गाडगिल कमीशन के नाम से जानते हैं, जो कि western Ghat ecology expert panel था, उसके ये चेयर रहे, मतलब हेड रहे थे। उस कमीशन को कहा जाता है गाडगिल कमीशन। तो ये कुछ नहीं, यहाँ पे जो गाडगिल जो थे इनका संबंध जो है सोसाइटी से, और इन्हें इस, इस साल का Salim Ali कम्युनिटी का award for the nature conservation मिला है। इसके बाद एक दूसरा अवार्ड है Salim Ali international award for नेचर कंजर्वेशन, वो अवार्ड तो के लिए इंडियन को मिलना चाहिए, इंडियन को मिलता है। और ये जो अवार्ड है Salim Ali इंटरनेशनल अवार्ड, ये किसी को मिल सकता है पूरे ग्लोबल वर्ल्ड में, कोई भी इसके लिए नॉमिनेट हो सकता है। इसके बाद दो अवार्ड हैं, JC Daniel conservation leader award for the young women and JC Daniel conservation leader award for the young man. ठीक है, ये चार अवार्ड हैं सोसाइटी के, तीन बुक्स हैं, दो जर्नल्स हो गए। अब इनके ज़रा फोटो देख लेंगे जिससे पता चले। ये गाडगिल साहब जो अभी जिंदा हैं, और ये बात एस डी रिप्ले जो कि इस सोसाइटी से जुड़े हुए थे, और ये आपके जेसी डैनियल। और इसके बाद इसमें देखिए फ़ोटो हैं, ये सबसे एस एच पार्टर जिन्होंने बुक लिखी थी एनिमल्स पे, the book of Indian animals, and ये सबसे प्रोमिनेंट बंदा है डॉक्टर Salim Ali, इनके नाम पे बहुत कुछ सोसाइटी ने किया है। और ये जिम कार्बेट जो कि इनके नाम पे वो था, इससे हमारा यहाँ पे कोई कंसर्न नहीं है, बट इतना ना बताइए जिम कार्बेट पार्क है वो इन्हीं के नाम पे था। इसके बाद हम बात करते हैं कि ये बर्ड जो है जिसका लोगो पे है, इसका जो जूलॉजिकल नाम होता है बिसरोस बाइकॉर्निस, इसका जूलॉजिकल नाम है, फिर भी ध्यान रखना है, पूछा जा सकता है। अब इस सोसाइटी का जो मेन हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? हेडक्वार्टर है इसका मुंबई में, जो आज बम्बई, पहले बम्बई था, मुंबई हो गया। अब इन्होंने अपना रिसर्च सेंटर खोला है, वो कहाँ पे खोला है? देखिए उड़ीसा, नियर the Chilka lake. ठीक है। अच्छा, फेमस एसोसिएट हमने बताया ना Salim Ali जो थे, और एस डिल्लन रिप्ले जो भी फोटो दिखाया इसके एसोसिएट थे। एरिया ऑफ इंटरेस्ट क्या है इसका, इस सोसाइटी किस फील्ड में काम करती है, तो काज ऑफ नेचर कंजर्वेशन के बारे में बात करती है कि नेचर को कैसे करके कंजर्व किया जाए। इस सोसाइटी के बाद एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है, इस सोसाइटी का अपना एक म्यूजियम है, वो भी मुंबई में लोकेटेड है, जहाँ पे बहुत सारे animals, birds, reptile and other animal की स्किन को रखा गया है, उनकी जो त्वचा होती है उसे रखा गया है। अब मिशन की बात करें, इतना पढ़ने के बाद आपको आइडिया होगा मिशन क्या हो सकता है। Conservation of nature primarily biological diversity की बात करता है, थ्रू एक्शन बेस्ड रिसर्च करते हैं ये लोग, एक्शन रिसर्च की बात करते हैं। देखना रिसर्च भी कई टाइप की होती है, तो ये एक्शन रिसर्च करते हैं। एजुकेशन एंड पब्लिक अवेयरनेस के थ्रू ये बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को प्रिजर्व करने के लिए प्रयास करती है सोसाइटी। और विजन क्या है, BIODIVERSITY CONSERVATION AND RESEARCH, दोनों चीज़ें कंजर्वेशन के साथ रिसर्च भी करते हैं, मतलब पब्लिकेशंस भी होता है इनका। इसके बाद कुछ प्रायोरिटीज एरिया की बात करें जहाँ पे ये काम करते हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है। देखिए collecting information of specimen of fauna and flora, मतलब दोनों के स्पेसिमेन को कलेक्ट करते हैं थ्रू आउट इंडिया, थोड़ा आगे भी जाते हैं बर्मा, श्रीलंका, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में ये सोसाइटी काम करती है एटलीस्ट। दूसरा बात है instrumentation in focusing public and official attention on the need for the properly understanding, conserving and developing the rich heritage of India. इसके लिए ये इंस्ट्रूमेंटेशन भी थोड़ा सा इंस्ट्रूमेंट सोसाइटी का जो अपना नैरेटिव है थोड़ा इंस्ट्रूमेंटेशन है in focusing public and official attention, ठीक है, मतलब ऑपरेटर्स यूज करते हैं और एक्शन रिसर्च की जब बात करते हैं तो उसमें इंस्ट्रूमेंटेशन का टर्म आता है। उसके बाद सोसाइटी अपने कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट जर्नल निकालती है जिसके थ्रू ये अपने उस पूरी इंडिया में जो बर्ड पे जो काम हो रहा है, जो पक्षियों पे जो रिसर्च हो रही है, स्पेशली ये फोकसिंग करती है बर्ड्स पे ज़्यादातर इसका, क्योंकि Salim Ali इसके डायरेक्टर थे, वो एक बहुत बड़े पक्षी वैज्ञानिक थे, तो सोसाइटी का मोस्टली जो अटेंशन है पूरी बायोडाइवर्सिटी की तो बात करती है, मगर बर्ड्स के बारे में बात कुछ ज़्यादा करती है ये सोसाइटी।
ठीक है, तो publication articles and new reports on the fauna and flora. इसके बाद collection of specimen of fauna and flora from Indian subcontinent और conduction of research on fauna and flora. ये ध्यान रखना है, कलेक्शन, कंडक्शन और इंस्ट्रूमेंट, ये तीन टर्म आपको ध्यान रखना है कि सोसाइटी के तीन काम हैं। Collection of the specimen of fauna and flora, conduction of research on fauna and flora and instrumental in focusing public and official attention on the need for the properly understanding, conserving and developing the rich heritage of India. ये तीन इसके इंपॉर्टेंट फंक्शंस हैं। तो इस तरीके से आपने सोसाइटी के बारे में कुछ बातें देखी, जैसे कि इसका लोगों पे किस बर्ड, किस एनिमल का पिक्चर है उसका नाम बताना है, उसकी कैटेगरी क्या है, वन लेवल है, और सोसाइटी का मेन हेडक्वार्टर कहाँ है, मुंबई में है। इन्होंने अपना भी रीजनल सर्विस स्टेशन खोला है, वो आपने कहाँ खोला है, चिल्का लेक के पास जो हमारा इंस्टीट्यूट है उसके कैंपस में इन्होंने अपना पहला जो है रीजनल सेंटर ओपन किया है। और ऐसे कुछ साइंटिस्ट हैं जिनका नाम जैसे Salim Ali हुआ, एस पी रिप्ले हुए, माधव गाडगिल हुए, ये लोग जो हैं इस सोसाइटी के बहुत ही नोन पर्सन हैं। और कुछ बुक्स हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट दो जर्नल ये सोसाइटी निकालती हूँ, जर्नल के नाम ध्यान रखना है, इसे क्वेश्चन आ सकता है। और सोसाइटी का एरिया अपना क्या है, इंडिया के अलावा ये थोड़ा सा इंडियन सब कॉन्टिनेंट, बर्मा, श्रीलंका में भी काम करती है, ठीक है। और इसकी स्टेटस हमने बताया ना, इंडिया का सबसे बड़ा एनजीओ है, क्योंकि सबसे पुराना एनजीओ भी होगा ये, इंडियन चैरिटेबल ट्रस्ट या फिर ये मेंबरशिप ड्राइवन ORGANIZATION, आप इसकी मेंबर ले सकते ले सकते हैं। और इसकी जो स्थापना थी, जो स्टार्टेड हुआ था, इसमें आठ लोग थे, जिसमें से केवल दो इंडियन थे, ठीक है, ये ध्यान रखना है इसमें आपको। तो इस तरीके से इसके बारे में जो आपका क्वेश्चन है वो तीन से चार क्वेश्चन बनते हैं। स्थापना दिवस फिफ्टीन सितंबर 1983, किस बर्ड का लोगो पे पिक्चर है इसका, तो आपका हॉर्नबिल। सोसाइटी के जर्नल का नाम आपके लगाएँ, journal of the Bombay natural history society and hornbill. Society के जो नॉन पर्सन हैं वो क्या है, Salim Ali हो गए आपके, माधव गाडगिल हो गए, एस बी रिप्ले हो गए, जेसी डैनियल हो गए। इस तरीके से इन लोगों के नाम ध्यान रखना है और कोई खास नहीं। और इसका इंडिया में स्पेशली काम करती है पैन ORGANIZATION, और थोड़ा सा इंडियन सब कॉन्टिनेंट में ये सोसाइटी काम करती है in the field of biodiversity conservation के फील्ड में काम करती है। और special focus on the bird conservation, specially जो हमारे पक्षी हैं इंडिया के, उन पर कंजर्व ज़्यादा करती है। इसी के साथ प्लीज़ जो मेरा चैनल है आप उसे subscribe, share and like. Thank you very much.